नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका कड़ बकड राहुल धाकड और आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल पर जिसका नाम है अड़ा 247 स्कूल दोस्तों भाया होली आ चुकी है और आप लोग को लग रहा है कि क्या करें होली खेलें कि एक्जाम की तयारी करें क्योंकि दोनों बिल्कुल पास पास हैं इसलिए टर्म टु की तयारी के लिए अपनी सारी चिंता अकड बकड राहुल धाकड पे छोड़ दें क्योंकि मैं ले आपको सारी चिंता मेरे पर छोड़नी है क्योंकि दोस्तों मेरे पढ़ाई हुए से बाहर ना आज तक आया है और ना कभी आएगा तो इसकी guarantee मेरी है कि आप लोग best performance दो आज जो topic लेकर आया हूं यह बहुत important topic topic माना जाता है क्योंकि इस पर question बनता ही बनता है और exam में question आता ही आता है तो मैं आप लोगों के लिए आज लेकर आया हूं integral by parts जो की integration का बहुत major topic है और ऐसे ही आगे आगे मैं आप लोगों के लिए बहुत सारे key topics लेके आने वाला हूं जो की exam में ऐसे के ऐसे ही आने वाले हैं और यकीन मानिये जो मैं PPT में आपको शोगर हूं सवाल वही सवाल आपके exam में भी फस जाएगा तो भाईया इस वीडियो को like करिये चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe करिये और इतने से काम नहीं चलेगा और विसी बात है आप अपने दोस्तों तक भी इस link को पहुचाईए और बताईए कि अकड़ बकड़ राउल लाकड़ आपकी मदद के लिए आ गये हैं तो होले की रंगों गरिशुक कामनाओं के साथ शुरू करते हैं आज का lecture तो दोस्तों यहाँ पर देखिए आप integration by parts यह कब कैसे काम आता है कैसे solve करते हैं आपस में मल्टिप्लिकेशन के फॉर्म में हो यहाँ पर अगया हम कोशिश करेंगे solve करने की तो आपको समझ में आएगा कि यहाँ पर एक फंशन नहीं दो फंशन लिखे हुए हैं मतलब यहाँ पर दो फंशन है उसको integrate करना है हमने अभी तक जितने भी फॉर्मले सीखे वो एक फंशन को integrate करने वाले थे अब अगर एक फंशन को integrate करने वाले थे तो इसको कैसे integrate करें इस सी को तो कहते हैं integral by parts दोस्तों एक छोटा सा rule होता है उस rule के follow करने के बाद आप इसको बड integration of u into v दो फंशन को अगर आप integrate करते हैं तो एक फॉर्मला है जो कहता है यू integration of v dx minus integration of u dash मतलब अगर यहाँ पर दो फंशन है तो दो फंशन के लिए first function लगेंगे second function का integration करेंगे minus integration करेंगे किसका d by dx of first function और उसके बाद integration of second function बड़ा ही आसान होने वाला है साय शायद सुनने में थोड़ा सा लग रहा होगा कि यार सर कैसी बाते कर रहे हैं आप क्या करने वाले हैं लेकिन थोड़ी देर में clear crystal हो जाएगा यह topic आप लोग को बस इतनी सी ब हाई यहां पर दो function है यू इंटू भी पहला function और दूसरा function पहले function का integration नहीं करेंगे उसको leave कर देंगे as it is integrate करेंगे second function को minus का sign लगाएंगे integration लगाएंगे बड़ा सा bracket लगाएंगे differentiation of first function into integration of second function अब यह करते कैसे हैं solve कैसे करेंगे answer कैसे आएगा यह हम अब धीरे-धीरे समझते हैं जर्द ध्यान से देखिए आपके पास यह question था अब इस question में आपने देखा कि x और cos x तो आपका सवाल पहला यह रहेगा कि क्या randomly हम first function किसी कोई माल ले क्या randomly हम second function किसी कोई माल ले ना बबा ना एक rule है उस rule को follow करेंगे हम लोग इस rule के according आपके पास दिख रहा होगा कि यह u into v first और second function को बनाने के लिए एक छोटा सा rule follow करना पड़ेगा and that rule is isolate उसमें formula हमारे सेम रहेंगे कि integration जब भी हम करते हैं constant का तो it gives you ax plus c याद आगे आप लोग को कि जब भी हम indefinite integral करेंगे तो आपके पास य जब भी indefinite integral करेंगे तो c लगाना पड़ेगा definite integral करेंगे तो c नहीं लगाना पड़ेगा और वैसे ex का one by x का सब का integration जो है आपके सामें लिखा हुआ है तो यह पहले तो recall कर लीजिए आप लोग formula ताकि हम शुरुवात कर पाए हमारे अगले के जो main part है उसकी ठीके दोस्त state मतलब यह I stand for inverse L मतलब log logarithms inverse का मतलब होता है arc functions sine inverse cos inverse या देगी नहीं arc functions I hope you remember right A मतलब algebra T मतलब trigonometric functions और E मतलब exponent सर अभी पर समझ में नहीं आया अरे बस इतना याद रगलो कि isolate principle का इस्तमाल करने वाले हैं और isolate principle से ही हम लोग decide करेंगे कि UV में से who will be the first function and who will be the second function are you getting my point जैसे कि अगर मैंने बोला आप लोगों से कि सर यहाँ पे x cos x लिखा हुआ है तो यह बताओ यह क्या है this is algebraic function this is trigonometric function yes or no now how will you decide कि algebraic function comes first और trigonometric function come first isolate principle को याद करो I L A T E आप खुद सोचो algebraic function जो है पहले आता है trigonometric function जो है यह बाद में आता है तो obviously this is going to be first and this is going to be second I hope you are getting my point फटाफट फटाफट एक बार thumbs up मार दो अगर आपको यह वीडियो पसंद आ गया हो तो जल्ली से अब आगे बढ़ते हैं यहाँ पर आपने देखा कि this is your first function this is your second function formula आपको चितर याद था क्या था फार्मुला u into v u integration of v minus integration of d by d x u differentiation of u and integration of v अब यार यहाँ पर सीधी बात यह है कि first function क्या था आपका first function क्या था आपका x उसको आपने as it is लिग दिया फिर लिखा आपने cos x तो आपने cos x को लिख दिया और obviously you will write dx also क्योंकि आप किसी भी function को integrate करते हैं तो आप dx लिखना नहीं बूलते हैं so I hope this much is clear right अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं कि integrate जब करेंगे तो what it will be integration of cos x आपको बता है चितरा से और जैसे इसको integrate करेंगे तो यहाँ पर differentiation of x that is 1 one right और integration of cos x आपको फिर पता है तो आप इस तरहा से पूरे के पूरे question को easily solve कर लेते हैं I hope you understood और याद रखिएगा कि जैसे ही आप पूर का पूरा इसको integrate कर देंगे तो plus c भी आएगा इतनी सी बात भूलना मत की add the end answer में c भी लिखना है right तो this is how we solve right वैसे ही यहाँ पर आपको पस एक question है integration of t to the power 7 sin x dx right यह सवाल है इसको कैसे करेंगे एक बाइ try करिए फटाफट याद रखिएगा कुछ formula जो है यह recall करवा जता हूं मैं आप लोगों को ताकि आप भूलो नहीं यहाँ पर integration of sin x क्या होता है minus cos x integration of cos x क्या होता है sin x तो यह formula जो है भूलियेगा मत आप लोग यहाँ पर integration of cos x क्या होगा minus sin x यहाँ पर क्या होगा minus sin x एक बार और करेंगे integrate यहाँ पर तो आ गया minus x sin x minus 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 plus और जब एक बार sin x का भी integration होगा तो यहाँ आएगा cos x plus c तो this is your final answer. Similarly when we move ahead, right highlight principle भूलना नहीं ठीक है और यहाँ पर आपके पास आता है t to the power 7 sin x dx इसका आपको integration करना है. एक बार फिल सोच लीजे कि भाई यहाँ पर sin t रहेगा और यह रहेगा d t Why? Because each and every function should be in same form. If you are integrating function of t, it should be with respect of t only. तो t to the power 7 sin t dt Now what? आप खुद सोचो यह कौन सा function है? algebraic function है. यह कौन सा function है? trigonometric function है highlight के हिसाब से कौन पहले आएगा? highlight के हिसाब से obviously बात है algebraic function will be first trigonometric function will be second. Right? Now again again t to the power 7 integration of sin t okay now go ahead fourth तो आपने देखा कि भाई formula अगर आपको recall करने है तो आप पीछे जा सकते हैं पुझी तरह से कोई छुट्टी वाली बात नहीं है यहाँ पर क्या हुआ? आपने देखा यहाँ पर integration of cos x क्या था? sin x पर integration of sin x क्या था? minus cos x तो यह जो चीजे हैं याद रखिएगा proper तरीके से और बिल्कुल सही लगाईएगा formula A integration of sin x अगर क्या होता है? cos x होता है तो integration of sin t क्या होगा? यह थोड़ा ध्यान से चलिएगा एक बार answer अगर आपका आजाए तो फटाफट फटाफट चैट बॉक्स में डाल दीजे be quick चलिए भी या बोलते जाएए t to the power 7 minus cos t minus this is going to be 7 t to the power 6 and this is going to be cos t minus cos t right? now we will take this in this form minus cos t यह तो होगया अपना अब यहाँ पर 7 तो बाहर आजाएगा यहाँ आएगा t to the power 6 और यह minus minus plus और यह बोलते जाएगा d t अब इस position से एक बार फिर से आपको इसमें लगाना है integral by parts that's it दोबारा से यहाँ लगाएंगे आप integral by part that's it and it is done are you getting my point? यहाँ से आप integral by part लगाएंगे फिर से जैसे कि अपने यहाँ लगाया था और आपका answer आजाएगा इतना ही आसान होता है integral by parts क्या कहा? सर तब भी कोई कोई सवाल नहीं बनते भाईया आसान सवाल तो बनते कैसे समझ में आ गया? अब आप पूछ रहोगे कि तब भी कुछ सवाल होते हैं जो नहीं बनते हैं तो उन सवालों को भी मैं दिखाऊंगा उन सवालों की जानकारी है मैं दूँगा ये सवाल देख लिए आपने ये सवाल देख लिए आपने आगे बढ़ते हैं integration of log x ये कैसे सवाल है जो जब आएगा what लगा देगा? जी हाँ ये सवाल जब आएगा तो हालत खराब कर देगा अगर आपकी प्रेटिस नहीं हो तो जब भी integration of log x आता है तो मेरे कई दोस्त यकीन मानिएगा कई दोस्त 1 by x लिखके छोड़ देते हैं जो की गलत है differentiation of log x 1 by x होता है integration of log x का कोई formula directly है ही नहीं integration of log x का कोई formula directly है ही नहीं exist ही नहीं करता तो sir कैसे किया जाए इस question को करते कैसे है इसका एक unique pattern है अगर आपको आता है तो फटाफट फटाफट comment box में मेरी आगे की बाते बोलने से पहले type कर दीजिए जी हाँ जल्दी type कर दीजिए दोस्तों जब भी log x आता है तो आपको समझ में आना चाहिए यह चीज कि log x का integration नहीं होता formula क्या होता एक बार देख लेते हैं formula is this कभी भी first और second function का अगर integration करते हैं तो first function यासे रहाता है और second function का integration होता है minus differentiation of first function integration of second function तो इससे हमें क्या देखने को मिला इससे हमें ये देखने को मिला दोस्तों कि integration हमेशा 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 किसका हो रहा है second function का हो रहा है दुबारा समझेए integration जो है formula में किसका हो रहा है first का हो रहा है second का हो रहा है जी हाँ second का हो रहा है इसका मतलब क्या है कि first को कभी भी integration को face नहीं करना पड़ रहा इसका मतलब यह है कि first का एक बार होता है तो differentiation कभी नहीं हो रहा इसका मतलब क्या है दोस्तों are you getting my point इसका मतलब यह है कि अगर log x हम ले रहे हैं तो log x का integration तो पॉसिवर ही नहीं तो one into log x लेंगे कहलेंगे दोस्तों 1 into log x यह इसका unique form है यह आपको इदिमाग में रखना है हमेशा कभी भी कोई भी ऐसा function जिसका direct integration possible नहीं है उसको हम integrate कर सकते हैं उसका answer निकाल सकते हैं 1 into that function करके क्योंकि 1 into log x में अब बोलो सर फस्ट function किसको लें अभी आपने फॉर्मल में दिखा कि second function जो भी रहेगा उसका integration होगा तो क्या log second function बन सकता है नहीं बन सकता क्यों नहीं बन सकता क्योंकि log का integration possible नहीं है तो सर क्या log को first function बना दे बुलकुल बना दे अगर log बन जाएगा first function बनेगा वन बन जाएगा सर क्या वन का इंटीग्रेशन पॉसिबल है हां भीया है सौ बार किया है यह लोगों ने अरे हाया ना एक बार हातों बोल दो अरे कमेंट बॉक्स में हातों लिख दो क्या बोलते हो भाई जल्दी बताओ जी हां तो इसका मतलब क्या है कि आप लोग इसको ले ले वर्स्ट्पेंशन सेकेंट स्टेशलेलिंगे वन को तो जब भी करेंगे इंटीग्रेशन तो फॉर्मले Intigrate 1 minus integration of log x का differentiation तो स्वासिबल है ना मिरा ब्लगुल पॉसिबल है और यहां पर क्या आया आपका यहाँ पर फिर से आया 1 तो यहाँ पर integration of 1 क्या होता है मैंने यहाँ पर dx लिखा नहीं है आप समझ जाना ठीक है तो यहाँ पर क्या होता है log x और 1 का integration x minus integration of log x का differentiation क्या होता है 1 by x integration 1 का क्या होता है x क्यो भई x और x क्या होता है cancel तो अगर मैं यहाँ पर आगे बढ़ूं तो X और X cancel हुआ तो we are left with one only तो integration of one क्या होता है? X. तो answer क्या रहा? X log X minus integration of one is X और क्योंकि यह indefinite integral है तो आखरी में क्या लिक देंगे? Let's see. एक बार फटा फट चेक कर लो इसको. So I hope, I hope दोस्तों you got it. अड़ा 247 की तरफ से ये वीडियो यही तक था. मैं दुबारा से नया topic लेके आऊँगा, 100% की पिछकारी लेके आऊँगा. लेकिन तब तक, तब तक वेट करिए मेरा, मेरा नाम है अकड़ वकड़ राहूल दगड़. और अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो जरूर कर लीजिए और शेयर करना ना भूलिए. Thank you very much. Bye-bye. Love you all and happy only.